कहते हैं हरी सुम्रे सोवार है और गुरु सुम्रे हो पार अब यहां गुरु का सिमन नहीं गुरु जी ने जो मंतर दिया है उसको जो सिमन करते है वो पार होंगे तो गुरु मंतर होता वो गुरु का सिमन कहलाता है अब वैसे तो आपका लगाओ गुरुदेव के इंदर ऐसा हो कि अन्य गुरु और संथ के परती सौपन में भी भाव नहीं आवे और फिर जब गुरुजी न मंतर जो देजिया जिसमें तुम जाप करते हो उसमें आपको ये राध्दा स्वामी वाले कहते हैं सुरत सब्द का भ्यास करते हैं और भ्यास क्या करते हैं डाही गंटे सुवार डाही गंटे साम बैठकर ध्यान लगाते हैं दुन सुनते हैं ये इनका सुरत सब्द भ्यास बताए नहीं रखतर अगे जो नाम आपको दिया है उस्यमन करते समय उसके उपर वो सुरत लगाओ सुरत में चत लगाओ ध्यान लगाओ वो सबद तो गुरू हो गया बे जो गुरू जीन मंतर दिया है नाम दिया वो तुम्हारा गुरू समझ लो और आपके मन को उसका चेला बना दो जो सुई में डोरा रहे सबद गुरू चत चेला रहे तो ये सबद सुरत अभ्यास है के सिमरन करते समय आपका ध्यान उस सिमरन के जो अजपा जाप आप करते हूं तो उस जाप के ऊपर रहे मैं बहर कौन सा मंतर छोड़ रहा हूं और अंदर कौन सा ले रहा हूं धान ना डगया अगर ये धान डगया रूँए से सांस लेंगे उसका लाब क्या हुआ तो ये है सुरत सबद अभ्यास ये प्रैक्टिस करनी होती है कि नाम पे धान डट्या रहे कबिर साहब कहते हैं कि मुक माला तो करमे फरे और माला तो करमे फरे और मनवा फरे चूँ और तो ये सुमन नहीं है जी व्या तो मुक में परे और माला करमे अर जान की तो और गुम्रत कहते हैं ये सुमन नहीं तो ये सुरत सबद अभ्यास इसको कहते हैं कि सुमन करत एक आगर चित करो, और क्या जाब करा है उसको जहान करो, वो शिमन्न आपका, उंचे कितनी देर बैठे रहो या चलते हुए, कुछ भी आप सोच रहो माला अत्म ले रहे हैं वो गुमती रही और उस नाम लेते से मिचत, यानि सुरती नहीं लगी, तो उसका कोई वैलू नही और सुरत जब लगी मन आपए उसके साथ आजागा और नर्त भी साथ रहेगी, जब हम उस पे चत लगा देंगे, तिन्नों आटोमेटिक आजाएंगे, स्वांस वो है, स्वांस तो हमारा आई ही जा रहा है, उसके साथ जब हम उस मंतर भीड बोलेंगे, उचारन करेंगे मं धान लाएंगे तो अपने आप तिन्नों वो साथ आजाएंगे, स्वरत नर्त और मन इनका इकठा जोड़ा बनेगा, और पवन चली ही रहा स्वांस, तो स्वरत नर्त मन पवन ये चार इकठे होते ही, ये एक सिमन दो आपने कर जिया, उसकी कीमत बताएंगे, अब क्या बत गवान से दूर करे करेगी, और जब आप और इस सब्द महल में, इस मंतर में, आप में 24 सिद्ध ही आजाएंगे, लेकिन इनका दुर्पयोग सुरू कर दिया, तो आपका पेंचर हो जागा, आपकी पुंजी खतम हो जाएगी, यही रह जाओगे, ना किसी को दूआ दूआ दो, ना किसी को आशिरवाद दो, किसी के सिर पे हाथ ना रखना, आशिरवाद भरा, वैसे किसी के सिर में कश्ट है, मालिस कर दो, खूब, कोई बात नहीं, और एक अपने गुरुदेव और भगवान के अतिरिक्त किसी के चर्म नहीं छोड़ा, वैसे कोई बुढ़, बु नमस्कार करो, कतिनत मस्तक हो के परनाम करो सबको, ये सतकार है, और चर्न छोना, ये पूजा माता है, तो पूजा के वले भगवान और उसके सुरूप यानि गुरु के अतिरिक्त हम नहीं करेंगे, तो ये कुछ मर्यादा हैं जो समाद से हमारी हटकर होती है, तो हमने और चर्ण राज़ह करना है पगवान खुढ खुण करना है, और जिन बातों से गुरु दूख पावै तिन बातों को दूर बगावै तब हनसा सतलोप तो इस तरह कि कुछ है, ना किसी को ब्ड़दू आदे न ये भी हमारी ठानी होती है, और ना किसी को दूआ देना, किसी को आसिर वाद भी नहीं देना तरे जू हो जागा फलाना हो जागा ठीक हो जागा ऐसा फुसर हो यह नहीं बोलना नमस्कार करो परणाम करो नमस्ते को लो राम राम कहता कोई राम राम बोल दो क्योंकि राम क्या है राम कौन है उनका राम जो है हमारा राम तो वो है कबीर राम और आजकल एक बिमारी एक और नई एक और चल पड़ी काल की विवस्था कि गुड मॉर्निंग बोलेंगे गुड मॉर्निंग गुड इविनिंग में इंग अवड्टनक अवड्टना व तो थारफ। कि नहीं के रओड अवार दी मैं हुड्टनक करे रूर्टनक शर्द राओड्टन वर तो शर्द करे राओड अवड्टनक अब उसका मिलता जुलताकसर भी होगा विराजी हो जागा God morning, God अब धास बना लो अपना ये God morning, God afternoon, God night यानि God given है समय सुबह भी उसकी दाया से हुई है और दो पहर तक भी हम उसकी रजा से पहुँचे हैं और साम होई है तो भी God morning, God evening भगवान की दीव ही साम है God वैसे हो जागी है हमारे कहने से तुमारे कहने से हो जागी लेकिन उसकी हो जागी आपकी पिंटर हो जागा तो यसी गलती ना करियो जब आप कोई गाड़ी ले रहा की कार और उसमें सहावत कीसे दूसरे टेर्म भगवान की काम पेगाड़ी है जेखो सामने अब भगवान से परवालो जाग परकार के तो सतलो का स्रम परवाला बतागी उनको कि वाह हो जागा है